देखिए, लोबिन हेंब्रम जी जो हैं वो विगत साढ़े चार वर्षों से झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के जो क्रियाकलाप है उसको बराबर क्रिटिसाइज कर रहे थे। उनकी मूल भावना जो है वो आदिवासियत की है, उनकी मूल भावना जो है यहाँ के मूलवासियों के हित की है और वो बराबर ये कहते रहे कि खतियान के आधार पर नीति बननी चाहिए। जिस प्रकार से खनिज का दोहन हो रहा है संथाल परगना में और पूरे राज्य में, उसे रोका जाना चाहिए। यहाँ के जल, जंगल और ज़मीन की सुरक्षा होनी चाहिए। यहाँ के जो बेरोजगार छात्र हैं उनको रोजगार कैसे मिले, इस बारे में प्रबंध होना चाहिए। तो हम लोग ये ज़रूर समझ रहे हैं कि यदि लोबिन दा हमारी पार्टी के सिंबल पर लड़ना चाहे तो बिल्कुल ये बहुत बड़े सौभाग्य की बात होगी हमारी पार्टी के लिए। ये झामुमो के नेता, ये कांग्रेस के नेता, चाहे विधायक हों या सांसद हों या न हो, जिस तरह से संपन्न होते चले जा रहे हैं, जिस तरह से झारखंड के संसाधनों का दोहन करके ये धनी हो रहे हैं, उस धन को लेकर के यदि उसका दिखावा करके चुनाव में जाएंगे तो मैं समझता हूं कि झारखंड की जनता अब उनको नकारने का काम करेगी, उनको रिजेक्ट करने का काम करेगी।